Hello friends, welcome back to my channel. मैं संध्या और आप देख रहे हो Sandhya Silai Designs। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं चार इंच sleeves की कटिंग बहुत ही आसान तरीके से। तो देखो, जब हम छोटी sleeves बनाते हैं तो वहाँ पर कभी गोलाई सही नहीं आती है। तो अगर छोटी sleeves होती है और वहाँ पर गोलाई सही नहीं आती है तो जब सिलाई लगाते हैं तो फिर वहाँ पर बहुत प्रॉब्लम होती है, फिर हमारी sleeves अच्छी नहीं बन पाती है। तो इसके लिए आज के दिन हम लोग बिल्कुल परफेक्ट sleeves की कटिंग सीखने वाले हैं। तो देखो, ये मैंने कपड़ा लिया हुआ है, इसी में आपको कटिंग बताऊंगी। तो जैसे जो भी कपड़ा हो, ठीक है, उसको हमको इस तरह से रखना है। तो देखो, ये हमारे डबल फोल्ड में है, इस तरह से मैंने लंबाई में कपड़ा निकाला हुआ है। अब ऐसे डबल फोल्ड कर लेना है इसको। ये हमने डबल फोल्ड कर लिया। तो एक sleeves हमारी ये है और एक sleeves नीचे की साइड है, ठीक है। अब हम इसको क्या करेंगे, एक बार ऐसे फोल्ड कर देंगे। तो ये हमारे कितने लेयर में हो गया कपड़ा, चार लेयर में कपड़ा हो गया, ठीक है। तो देखो, इस तरह से ये हमने इसको चार लेयर में कपड़े को रख लिया है। अब रखने के बाद इसको अच्छे से इसी तरह से रखा रहने देंगे, ठीक है। अब ये जो हमारा फोल्डेड साइड है, ठीक है, इधर साइड का तो हमारा फोल्डेड साइड नहीं है, लेकिन ये जो हमारा फोल्डेड साइड है, यहाँ से हम अपनी लंबाई लेंगे sleeves की। तो इसकी लंबाई हमको कितनी रखनी है, जैसे चार इंच की sleeves रखनी है। इसमें हमको हाफ इंच शोल्डर साइड जोड़ना होगा जो वहाँ पे लगेगा, सॉरी आर्म होल साइड जो हमारा जुड़ेगा ना, तो वहाँ पे हमें हाफ इंच कपड़ा चाहिए। इसके बाद एक इंच हमें आगे की साइड बॉटम फोल्ड करने के लिए चाहिए, क्योंकि ये हमारा अस्तर वाला sleeves तो है नहीं। जब हम अस्तर वाली sleeves के लिए बनाते हैं तो आगे की साइड हमें बिल्कुल बहुत ही कम कपड़ा लगता है, मतलब अब आप लंबाई में हाफ इंच प्लस कर लोगे तो वहाँ पर आपको उतने में ही हो जाता है। लेकिन जब आप कोई सिंपल ब्लाउज़ के लिए या फिर सिंपल सूट के लिए, मतलब से बिना अस्तर वाली sleeves की कटिंग करोगे तो वहाँ पर आपको डेढ़ इंच प्लस करके लेना है, ठीक है। तो देखो, जैसे हमको चार इंच रखना है तो डेढ़ इंच प्लस करेंगे तो कितना, साढ़े पाँच इंच लेंगे। तो इसकी लंबाई हमारी कितनी है, पूरी साढ़े पाँच इंच है। अब ये लंबाई तो हमारी हो गई, लेकिन अब हमको ये मान लो ये हमारा जुड़ेगा जाके आर्म होल साइड, तो इसकी लंबाई हमको कितनी लेनी है, तो जो हमारा आर्म होल साइड जुड़ेगा ना, तो इसको हमको जो भी जिस भी सूट के लिए या फिर sleeve उसके ब्लाउज के लिए sleeves कट कर रहे हैं ना, तो उसका सबसे पहले हमें सीना का नाप ले लेना है। जैसे आप ब्लाउज़ बना रहे हो जिसका भी, तो उनके सीना का नाप जो होगा, जिनके लिए ब्लाउज़ बना रहे हो, जिनके लिए ये sleeves कट करनी है, तो उसका उनका हमें सीने का नाप लेना है। फिर उसको हमें चार से डिवाइड कर देना है, यानी कि चार से उसमें भाग दे देना है। अब जितना आएगा उसमें हम हाफ इंच प्लस कर लेंगे, ठीक है। हाफ इंच प्लस करने के बाद फिर हम यहाँ पर लेंगे उसकी लंबाई। मान लो यहाँ पर आपका जो ब्लाउज़ है वो बत्तीस साइज का है, तो बत्तीस को हम चार से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा हमारा, आठ इंच आएगा। अब आठ इंच पे हम हाफ इंच प्लस करेंगे तो कितना आएगा, साढ़े आठ इंच आ जाएगा। तो इस तरह से ये हमने साढ़े आठ इंच पर एक लाइन ड्रॉ कर लिया है, ठीक है। अब इसके बाद इधर साइड को एक लाइन पूरी हम खींच देंगे।
तो इस तरह से ये हमने यहाँ पर लाइन खींच लिया है। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, जो हमारा आर्म होल साइड जुड़ता है, ठीक है, यही वाली लाइन पे हमको अपना इंची टेप रखे रहना है। जो हमारा आर्म होल साइड जुड़ेगा वहाँ पर हम डेढ़ इंच पर निशान लगाएंगे। तो बस सिर्फ यहाँ पर हम डेढ़ इंच पर निशान लगाएंगे क्योंकि ये हमारी choti sleeves है, ठीक है। बड़ी sleeves पे हमें कितना लगाना होता है इसका सारा कुछ मैंने वीडियो अलग से बनाया हुआ है, आप मेरे चैनल को चेक कर लीजिएगा। तो अब हम क्या करेंगे, जो हमने डेढ़ इंच पर नीचे अंदर की साइड निशान लगाया है वहीं से ऊपर तक इस तरह से एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। तो ये लाइन हम तिरछी ले जाएंगे, इधर हमारी पूरी लंबाई रहेगी, बस इधर कम हो जाएगा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर हल्का सा शेप देंगे sleeves का ऐसा आकार का। तो कैसे, इधर साइड हमारा पूरा ऐसे रहेगा और इधर अंदर की साइड ऐसे डाउन होगा और इसी वाले निशान पर यहाँ पर हमारी गोलाई आएगी, ठीक है, इस तरह से। तो ये गोलाई देने से हमें क्या फ़ायदा होता है, मतलब क्यों दिया जाता है, तो ये हमारे जो फ्रंट पार्ट होता है ना, ठीक है, तो वहाँ पर क्या होता है, हमारा झोल नहीं आता है, तो इसलिए हमने यहाँ पर इस तरह से गोलाई दे दिया। अब ये गोलाई देने के बाद आगे की साइड बॉटम का निशान डालेंगे, नाप डालेंगे। तो जो भी आपके आस्तीन का नाप हो वो निशान डाल दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर हम डेढ़ इंच मार्जिन ले लेंगे। तो इस तरह से हमने डेढ़ इंच पर निशान लगा दिया। अब जो हमने डेढ़ इंच मार्जिन लिया है वहीं से इस इधर को हम एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। इसके बाद अब हम फिटिंग वाली लाइन ड्रॉ कर देंगे इस तरह से, ठीक है। तो ये हमारे पूरे sleeves का पैटर्न तैयार हो गया है। अब हम इसकी ऐसे कटिंग कर लेंगे बाहर से और ये जो हमारा बंद भाग है इसे भी हम कट कर लेंगे। तो बस इसे हम कट कर लेते हैं। तो देखो फ्रेंड्स, इस तरह से ये हमारी सारी कटिंग हो गई है। तो यहाँ से हमारी दो sleeves निकल आई हैं, ये देखो आप देख सकते हो। अब जो हमारी sleeves निकली हुई हैं इनको हम पूरी ओपन करके ऐसे रखेंगे, ठीक है। इस तरह से ये हमने रखा। तो ये जो हमारी sleeves हमने रखी है तो नीचे की साइड हमारा उल्टा वाला कपड़ा है और सीधा वाला कपड़ा हमारा ऊपर की साइड है। अब जो दूसरी sleeves रखनी है इसको हम कैसे रखेंगे, तो देखो इसको हमको ऐसे रखना है, सीधा साइड अंदर की साइड का दोनों होना चाहिए और उल्टा साइड दोनों का बाहर की साइड। अब ऐसे रखने के बाद यहाँ पर हमें हाफ इंच आस्तीन को sleeves के अंदर के साइड हाफ इंच एक साइड केवल डाउन करना है, मतलब इतना आधे में। और बस यहाँ पर हम आगे की साइड ऐसे गुलाई कर लेंगे और ऐसे ही कटिंग कर लेंगे। तो ये हमारा जो भाग होता है ये फ्रंट पार्ट में जुड़ता है जाके, बस इसकी हमको ऐसे ही कटिंग कर देनी है। इससे हमारे ब्लाउज हो या सूट हो वहाँ पर झोल नहीं आता है, ठीक है। तो इसे हम कट कर देते हैं। तो देखो फ्रेंड्स, इस तरह से ये हमने इसकी कटिंग कर लिया है। ये हमारी sleeves की फुल कटिंग हो चुकी है। तो इस तरह से हमें अपनी choti sleeves की कटिंग करनी होती है। I hope आपको यहाँ पर पूरा अच्छे से समझ में आ गया होगा। जहाँ पे भी समझ में नहीं आया है आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हो। वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत dhanyavad.